Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's Homeopathy. Friends, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं मदर टिंचर्स के बारे में। ये मदर टिंचर्स क्या होते हैं, कैसे बनाए जाते हैं, कौन-कौन सी मदर टिंचर्स हैं जो सेफ है लेने के लिए, किस-किस प्रॉब्लम में कौन-कौन सी मदर टिंचर्स ली जानी चाहिए, सब कुछ हम पूरी डिटेल में मदर टिंचर्स के बारे में जानेंगे। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जानते हैं कि मदर टिंचर होते क्या हैं। मदर टिंचर्स होते हैं एक्सट्रैक्ट किसी भी सब्सटेंस का जिसका आपको मेडिसिन बनानी है, जिसकी भी मेडिसिन बननी है, उसके एक्सट्रैक्ट को बोला जाता है मदर टिंचर। ये मिनिमम पॉसिबल पोटेंसी होती है, लोवेस्ट पॉसिबल पोटेंसी होती है और इसी मदर टिंचर से अलग-अलग डाइल्यूशंस बनाई जाती हैं। तो जो भी डाइल्यूशन, जैसे कि आप सुनते होंगे 30 पोटेंसी, 200 पोटेंसी, 1 एम, 10 एम, जो भी बनती है ये सब इसी मदर टिंचर से बनती है। मदर टिंचर कैसे बनती है वो भी जान लेते हैं। तो मदर टिंचर में जिस भी चीज़ का आपको मदर टिंचर बनाना है उसको लेकर के, उसके क्रूड फॉर्म को लेकर इम्पाउंड करके उसके अंदर अल्कोहलिक एक्सट्रैक्ट डाला जाता है, अल्कोहल डाला जाता है और उसको कुछ टाइम के लिए, अलग-अलग मेडिसिन का अलग-अलग टाइम होता है। जैसे जो प्लांट किंगडम से आने वाली मेडिसिन होती है उनका कुछ अलग टाइम होता है, हफ्ते 10 दिन के लिए रखा जाता है, कोई कोई मेडिसिन 30 दिन के लिए रखे जाते हैं, कोई 20 दिन के लिए रखे जाते हैं। तो इतनी ड्यूरेशन के लिए उसको रखा जाता है उसी अल्कोहल में, जब तक उस मेडिसिन का, उस प्लांट का पूरा एक्सट्रैक्ट उसके अंदर नहीं आ जाता है, पूरा मेडिसिनल पावर, पूरी ड्रग पावर अल्कोहल एब्जॉर्ब कर लेता है, तब तक उसको उसके अंदर रखा जाता है। उसके बाद उसको छान करके उसका मदर टिंचर बनाया जाता है और इसके बाद इसकी अलग-अलग पोटेंटाइजेशन एक प्रोसेस होता है, उसके द्वारा अलग-अलग पोटेंसीज में इसको कन्वर्ट किया जाता है। तो सबसे बेसिक फॉर्म हमारा रेडी हो गया मदर टिंचर। अब इसके बाद पोटेंसीज बनाई जाएंगी। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं कि मदर टिंचर्स को लेना कब होता है। अगर हम बात करें स्टार्टिंग में जब होम्योपैथी की डिस्कवरी हुई थी तब मदर टिंचर्स को बहुत कम यूज किया जाता था, क्योंकि जो मदर टिंचर्स होती हैं वो क्रूड फॉर्म होती हैं और इसका जो एक्शन होता है बिल्कुल तो फिजियोलॉजी पे होता है। मतलब कि अगर आपको फीवर है तो फीवर को डाउन करने के लिए उसके कुछ इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो फीवर को डाउन करेंगे। लेकिन होम्योपैथी का सिद्धांत कहता है कि हमारी जो मेडिसिन होती हैं वो डायनेमिक पावर पे काम करती है, डायनेमिक उसका एक्शन रहता है, हमारी इम्यूनिटी को बूस्टअप करती है और हमारी इम्यूनिटी उस फीवर को डाउन लेके आएगी। तो अगर हम इसके एक्शन की बात करें तो एक्शन वाइज ही होम्योपैथी इसका एक्शन नहीं होता है, क्योंकि होम्योपैथी की जो मेडिसिन होती है हमेशा डायनेमिक पावर पे काम करती है, डायनेमिक इसका एक्शन रहता है। लेकिन हम मदर टिंचर्स को भी यूज़ कर सकते हैं, कौन-कौन सी कंडीशंस में यूज़ कर सकते हैं वो भी हम जान लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मदर टिंचर को यूज़ करने का सबसे पहला जो ज़रूरत होती है यूज़ करने की वो है इमरजेंसी कंडीशन में। जब आपके पास आपकी इम्यूनिटी को बूस्टअप करने के लिए, डायनेमिक पावर को यूज़ करने के लिए आपके पास समय नहीं है, बहुत इमरजेंसी कंडीशन आ गई है, एकदम से प्रॉब्लम हो गई है, तब आप उसको यूज़ कर सकते हैं।
जैसे कि मेरे पास ये मदर टिंचर है, रावोल्फिया का मदर टिंचर। इस मदर टिंचर को आपको कब यूज़ करना है, जब आपका आप पता चलता है पेशेंट को एकदम से उसका बीपी हाई हो गया है और बीपी को नीचे लेके आना है, तब आप तभी के तभी इस मदर टिंचर को आप यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि इसकी जगह पे जब आप इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन निकालेंगे, सारे सिम्टम्स को लेंगे और उसको देंगे, तब आपको टाइम लग सकता है। तो एज जब तक आप उस कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन को निकाल रहे हैं तब तक के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा जो मदर टिंचर को आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे चोट लग जाने के केस में हम अगर कट लग गया है तो कट लगने के केस में हम कैलेंडुला से उसको साफ़ कर सकते हैं और कैलेंडुला के मदर टिंचर से। फिशर्स हो गए हैं, फिशर्स में हम कैलेंडुला के मदर टिंचर की यूज़ कर सकते हैं। और जैसे आपको नील पड़ गई है, चोट लग गई है, गुम चोट लग गई है, उस केसेस में हम आर्निका के मदर टिंचर से वहाँ पे सफाई कर सकते हैं, उसको यूज़ कर सकते हैं। तो मदर टिंचर्स को इमरजेंसी कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट कंडीशन आती है जब मदर टिंचर को यूज़ कर सकते हैं, जब आपको कोई पैथोलॉजी हो गई है, प्रॉब्लम हो गई है, ज़्यादा बढ़ गई है प्रॉब्लम, उन केसेस में भी उसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर लीवर की कोई प्रॉब्लम हो गई है उसमें हम चेलिडोनियम यूज़ कर सकते हैं। चेलिडोनियम बहुत अच्छी लीवर टॉनिक का भी काम करती है और हर्बल एक्सट्रैक्ट है, हर्बल मेडिसिन है, तो इसको लॉन्ग ड्यूरेशन तक भी अगर आप यूज़ करते हैं तो किसी भी तरह के साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। और फ्रेंड्स, मदर टिंचर्स को अगर पैथोलॉजी ज़्यादा हो गई है, पैथोलॉजिकल केसेस हो गए हैं, उसमें यूज़ कर सकते हैं, या टर्मिनल केसेस जैसे जिसमें कि चांसेस बहुत कम है चीज़ें ठीक होने के लिए, उस केसेस में भी हम मदर टिंचर्स को यूज़ कर सकते हैं। जितनी भी मदर टिंचर्स होती हैं वो सेफ़ होती हैं। कुछ मदर टिंचर्स जो कि चाहे प्लांट किंगडम से आती हो चाहे एनिमल किंगडम से आती हो, वो सेफ़ नहीं होती हैं। उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगी, आप देख सकते हैं अनसेफ और सेफ homeopathic mother tinctures कौन सी होती हैं। अब हम बात करते हैं कि मदर टिंचर्स का जो ड्रॉबैक होता है, जो कमियाँ होती है मदर टिंचर्स में क्या होती हैं। पहली इंपॉर्टेंट चीज़ मदर टिंचर्स की ये है कि अगर आपको पता नहीं है कि कौन सी मदर टिंचर सेफ़ है लेने के लिए, कौन सी मदर टिंचर सेफ़ नहीं है, तो ये प्रॉब्लम हो सकती है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, क्योंकि जो मदर टिंचर्स होते हैं वो एक्सट्रैक्ट्स होते हैं उसके, और इसीलिए उसकी शेल्फ लाइफ कम होती है, तो मदर टिंचर्स को एक लिमिटेड टाइम पीरियड में आपको यूज़ कर लेना होता है। जो डाइल्यूशंस होती हैं उसकी शेल्फ लाइफ बहुत अच्छी होती है, एक एक पाँच पाँच साल तक डाइल्यूशंस जो है एक्सपायर नहीं होती हैं, लेकिन इसकी शेल्फ लाइफ कम होती है। इसके अलावा मदर टिंचर्स में अगर आप लॉन्ग ड्यूरेशन तक लेते हैं और आपको पता नहीं है कि वो आपके सिम्टम्स के साथ पूरी तरह से मैच कर रही है कि नहीं कर रही है, तभी भी आपको नुकसान कर सकती है। सबसे इंपॉर्टेंट एक और फ़ायदे की बात मैं कर लेती हूँ कि मदर टिंचर का क्या फ़ायदा होता है। क्यों? क्योंकि अगर आप डाइल्यूशन को सिलेक्ट करते हैं तो डाइल्यूशन को सिलेक्ट करने के लिए आपके सिम्टम्स को पूरी तरह से मैच करना पड़ेगा कि ये सिम्टम्स मेरे साथ मैच होता है, मैं हॉट हूँ, चिली हूँ, बहुत सारे पैरामीटर्स आपको चेक करने होते हैं। बट आपको मदर टिंचर यूज़ करने के लिए इतने पैरामीटर्स चेक करने की ज़रूरत नहीं होती है। और क्योंकि जैसे कि ये है रावोल्फिया है, अगर आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ, कुछ भी आपका कॉन्स्टिट्यूशन होता है, तभी भी आप इस रावोल्फिया का यूज़ कर सकते हैं। और ये मेरे पास है फाइटोलका बेरी। फाइटोलका बेरी बहुत ही पॉपुलर होम्योपैथिक मेडिसिन है और बहुत ज़्यादा यूज़ होती है वेट लॉस के केसेस में या ओबेसिटी के केसेस में, तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए भी आपको सारे सिम्टम्स और सब कुछ मैच करने की ज़रूरत नहीं है।
इसके अलावा मेरे पास ये विस्कम एल्बम है, ये लो बीपी के केसेस में बहुत अच्छा काम करती है। अगर एकदम से आपको लगता है कि मेरा ब्लड प्रेशर लो हो गया है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये हैंडी होती है, टिपिकल होती है, आप इसको कभी भी यूज़ कर सकते हैं, सारे सिम्टम्स को मैच करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये सबसे बड़ा फ़ायदा होता है मदर टिंचर्स का कि आपको एक एक करके सिम्टम्स को मैच करने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन ध्यान इस बात का रखना होता है कि बहुत लंबे ड्यूरेशन तक आप इसका प्रयोग नहीं करें। इसके अलावा फ्रेंड्स कुछ मदर टिंचर्स होते हैं जिसको हम इंटरनली यूज़ कर सकते हैं, कुछ मदर टिंचर्स होते हैं जिनको हम सिर्फ एक्सटर्नली यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए भी सेपरेट वीडियो आएगा, वो आप देख सकते हैं। तो friends mother tinctures are very safe and very effective, लेकिन कुछ बातों का आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। अगर आपका, आप ब्रेस्ट फीडिंग कर रहे हैं, आप प्रेगनेंसी के स्टेज में हैं या छोटे बच्चे हैं, इन लोगों को मदर टिंचर्स देने से बचना चाहिए। और इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप सबको जाननी चाहिए कि मदर टिंचर्स किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं है, किसी भी प्रॉब्लम का क्योर नहीं है। वो सिर्फ और सिर्फ टेम्परेरी आपको रिलीफ देती हैं। उनके साथ जब तक आप कोई कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन, वो मेडिसिन जो आपके सिम्टम्स के साथ मैच करती है, तब तक आप उसको नहीं लेते हैं, तब तक आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, कोई फ़ायदा नहीं होगा। जैसे कि अगर मैंने जैसे राउल्फिया की बात की, या बहुत सारी मदर टिंचर्स होती हैं, arnica mother tincture, calendula mother tincture जो कि बहुत ही पॉपुलर मदर टिंचर्स हैं, और चेलिडोनियम मदर टिंचर जो कि टिपिकल एक बहुत इंपॉर्टेंट लिवर टॉनिक का काम करती है। लेकिन अगर सिर्फ आप मदर टिंचर्स ले रहे हैं, साथ में अपनी वो डाइल्यूशन नहीं ले रहे हैं, वो कॉन्स्टिट्यूशन मेडिसिन नहीं ले रहे हैं, जब तक उस सिम्टम्स को मैच करके वो मेडिसिन नहीं ले रहे हैं, तब तक आपको थोड़ी देर के लिए रिलीफ ज़रूर मिलेगा इनसे, लेकिन पूरा रिलीफ आपको नहीं मिलेगा, परमानेंट क्योर, परमानेंट सोल्यूशन आपको नहीं मिलेगा। तो मदर टिंचर के साथ अपनी जो डाइल्यूशन है, अपनी जो कॉन्स्टिट्यूशन मेडिसिन है, वो लेना बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स ये सारी इन्फॉर्मेशन थी मदर टिंचर्स के बारे में। मदर टिंचर्स को आप यूज़ करें, अंडर गाइडेंस यूज़ करें, बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करें, ज़रूरत पड़ने पर ही यूज़ करें और एक लिमिटेड टाइम तक ही यूज़ करें। अब हम बात करते हैं कि मदर टिंचर्स को लेना कैसे होता है। तो मदर टिंचर्स को लेने के लिए, क्योंकि मदर टिंचर्स फिजियोलॉजिकल डोजेज में लेनी होती हैं तो उनकी डोजेज ज़्यादा होती हैं, डाइल्यूशन को हम कम क्वांटिटी में देते हैं क्योंकि डाइल्यूशंस की पावर ज़्यादा होती है। तो मदर टिंचर्स को लेने के लिए अब गुनगुने पानी को लेना है। गुनगुने पानी में, क्योंकि ये तुरंत के तुरंत आपको असर दिखाती है, तो गुनगुने पानी में इसकी डिपेंड करता है कि कौन से मदर टिंचर को कितनी ड्रॉप्स में लेना होता है, लेकिन आप ज़्यादातर मदर टिंचर्स को टेन ड्रॉप्स ले सकते हैं थोड़े से गुनगुने पानी में दिन में तीन बार। खाने से आधा घंटा आगे पीछे ले सकते हैं, मतलब अगर आपने खाना खाया है तो खाने के आधे घंटे बाद लेना है, या अगर आपने मेडिसिन लिया है तो उसके बाद आधा घंटे तक आपको कुछ भी नहीं खाना पीना है। तो इन बातों का ध्यान में रखते हुए आपको मदर टिंचर्स को यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स ये सारी इन्फॉर्मेशन थी मदर टिंचर्स के बारे में कि मदर टिंचर्स कैसे बनाई जाती है, उनको कब यूज़ करना है और कैसे यूज़ करना है। नेक्स्ट वीडियो आएगा मेरा जिसके ऊपर मैंने बनाया है कि कौन कौन से मदर टिंचर्स हैं जिनको लेने से आपको बचना चाहिए। तो वीडियो को ज़रूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप नए हों, साथ के साथ नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस कर दें जैसे कि नए अपडेट्स आपको मिलते रहें। Wishing a very good health. Thanks for watching.